हम अब इस सुनसान आइलंड पर फस चुटे हैं जो की समधर चिप पीच ओ पीच है और हम अगले साथ दिनों तक यही पर खाशे रहेंगे और वो जो नाओ जा रही है वो हमारा यहां से निकलने का इकलाता रास्ता थी हम ऐसा ज्यों करते हैं? मुझे लगा मजा आएगा इतने खुपसूरत होने के बावजूर लोग यहां पिछले 250 सारों से टिक नहीं पाएं लेकिन अगले साथ दिनों तक हम भई करने की कोशश करने बाले हैं और अंधेरा होने से पहले हमारे पास 4 गंटे हैं यहां बाव करनी है तो रहने के लिए कोई जगा बनानी होगी हम यहीं पर क्यांप क्यों नहीं लगा लेते हैं यह ज़िए अच्छे लग रही है तो चलो शुरू करते हैं हम तीनों जाकर लकडिया लेकर आएंगे और तुम दोनों कैंप लगाएंगे हां मज़े करना चलो शौन कमाँ चैनलर कैंप कैसे लगाते हैं मुझे तो नहीं पता तो हम तुरंट ही काम पर लग गए लेकिन हमें साउधान है रहा होगा क्योंकि हमारे उपर दुनिया का सबसे खतरनात पेड है इसमें जहरीला रस होता है जो तुम्हारी जान ले सकता है और इसी बीच नोलन और मैक एक फार पिट बना रहे थे मेरे इसाब से तो यह काफी अच्छा बनाया है ना इसमें भी आग नहीं लगी है यह बस आग लगाने के जगा है और शौन में हमारे कैंप के लिए फ्रेम बनाना शुरू कर दिया क्या तुम्हें यकीन है यह हम पर नहीं गिरेगा लग रहा है जैसे शौन हमारे डैड है ऐसा कह सकते है और थोड़ा और सामान इकठा करते करते हमें आग सपास कुछ जानवर भी दिखाई दिये वाओ इन चिकन्स को दो देखो रुको इस तरह भागो मत और हमें जल्द ही पता चल गया कि यह चिकन्स हमसे इतना डर क्यो रहे थे तुम क्या कर रहे हो रुको यह क्या है यह चाकू है हम अपने साथ एक सभाइवल क्रेट लाए हैं जिसमें खाना पानी और सबसे इंपोर्टन चीज एक फ्लैर किसी को चोट लगी तो और जब तक सूरज ढ़ला हमने लगभग सारा काम निपटा लिया था सिर्फ एक चीज को छोड़ कर देख रुको रुको संस्कीन ख्लीमेबल हो गया ना पहला दिन खत्म हो गया है और मुझे अभी से संस्कीन हो गया है और हमसे मेरा मतलब है डैड हमारे लिए एक बड़ा क्याम बनाएंगे हाँ ठीक ओओ ओ जिमी तुम मॉम जैसे हो शान डैड अगले दिन मिलेंगे मेंद की पहली रात के दारान हम खूप गर्वटे बदल रहे थे और हमसे मेरा मतलब है तो अच्छी बात ये है कि हम अगले दिने से ठीक करेंगे दूसरे दिन का में अब्जेक्टिव सिंपल है हमें बनाना है इस बड़ा रेंप्रूफ शेल्टर पैटी के लिए एक नरम स सीट ताकि मेरा पिछवाडा ना दुखे और एक बहतर फायर पेड मेरा पिछवाडा भी दुख रहा है हम कुछ लंबी और मजबूत लकडिया ढूड रहे हैं जिन्हें हम क्यां की ऊपर लगा सके ताकि बारिश होने पर पानी ऊपर ना जमा होकर इस तरह से नीचे बह जा ये कीडे कहां से आगे भागो जान बचाओ जिमी हमें एक गूई मिली है ये मुलायम गत्ता बनेगी तुमने ये चुराया है नहीं क्या इसने समंदर हमारे पास लाया है तो ये चोरी नहीं हुई या बड़ी ना मुझे ये चलेगा और बागी दिन मैं चैनल और शॉन क्य कर रहे थे बहुत अच्छे बहुत अच्छे यहां भी धूप आ रही है शाद इसलिए क्योंकि सूरज नीचे है करीब 90% यहां पर छाओ ही रहेगी मैंक और नोलन नारियल तोड रहे थे ठेक है संबल कर चाकू बहुत बढ़ा है ये तो बढ़िया है और अबकोर्स चिकन क करने की कोशिश कर रहे थे एई चिकन्स भागो भागो ये तुम क्या कर रहे हो मैंना उनकी जान बचाई दूसरा दिन खप्म होने वाला है तो तुम सब को कैसा लग रहा है मैं तग गया हूं लेकिन मजा रहा है नोलन बहुती बढ़िया शाद हम इस बात से सहमत होंगे कि कि हम उमीद से भैठर कर रहे हैं लेकिन हम यह नहीं जाते थे कि इस रात हमारी हालत बच से बत्तर होने वाली थी बगर अभी के लिए अगर आप सोच रहे हैं कि हम समंदर में क्यों है तो चैनल को देखो क्योंकि यहाँ हम ऐसे ही ना आ सकते हैं बागी पानी खाना बनाने जानता हूँ, यहाँ पर सबसे मैच्योर होने के नाते, मैं कहूंगा कि यहाँ सभी को पानी थोड़ा सा संभल कर इस्तमाल करना होगा हाँ जाएका, रुको तुमने भी क्या कहा, चौन थोड़ा ध्यान दिया करो ठीक है सॉर काफी रात हो गई है सोने चलता है अगर आपने इसे नहीं पहचाना, तो यह भी मैच है, जो यह वाली और यह वाली वीडियो में हारा था यानि इसने इस चैनल पर पिछले दो महीनों में करीब 1.5 मिलियन डॉलर्स हा रहे है यार ऐसा इंट्रोड़क्शन कौन देता है हाला कि हमने अपना क्यांप अग्रेड किया था, दूसरी रात पहली रात से भी ज्यादा बेकार थी हम नहीं जानते थे, लेकिन यह आईलेंट तीरे मकोडों से भारा पड़ा है जो रात भर हमें काटकर परिशान कर रहे थे और पता नहीं क्यों लेकिन चैनलर और मुझे सबसे ज्यादा परिशानी की हुए मजे कल रात बिलकुल नीम नहीं आई शायद यह मेरी अब तक की सबसे बेकार रात थी देखो सिर्फ मेरे हाथ पर कितने काटने के निशान है देख रहे हो? और जब तक हम अपनी मींद पूरी करने की कोशिश में थे आप समझी सकते हैं कि बाती तीनों बिना किसु देख रहे हैं कि क्या कर रहे होंगे? चलो मुर्गियां पकड़े नहीं, चलो मचली पकड़े तो कल वहाँ इस बीच के उस कोने में मुझे और नोलन को एक नेट मिला आज हम बनाने जा रहे हैं मुर्गियों के लिए चाल प्लैन ये है कि हम यहाँ एक बड़ा नेट बिचाएंगे उसे उपर रसी से बांधेंगे अब फिर बूम, फंस गई मुर्गी अब अगर मैं जाग रहा होता तो ऐसा कभी नहीं होने देता लेकिन ये देखते हुए कि मुझे ऐसा लग रहा था कि मानों में मरने बाला हूँ बॉइस के मन में जो आ रहा था वो कर रहे थे नेट बहुत मस्दूट है क्या ये जो हो गया इन्होंने करीब 30 मिनिट नेट को पॉफेक स्क्वेर में काटने में लगा दिये फिर इन्होंने रसी को पेड की डाली के उपर फेका नेट को चारो कोलों से बाल रहा और ये तयार हो गया ये काफी अच्छा है फिर जाल के उपर चारा रखने के बाद बक्त आ गया था चिकन पकड़ने का ये क्या है? बुर्गियों को पकड़ने वाला जाल मुझे वो रसी दिखाओगे? तो इतने वक्त से तुम सब यही कर रहे थे? हाँ, मुझे लगा तुम लोग कोई धंका काम कर रहे होंगे सच कहूं तो मुझे बस ये सब बक्त की बर्बादी लगी क्योंकि इनके अगले तीन भंटे सिर्फ और सिर्फ इंतजार करने में बीटे थे लेकिन पता नहीं क्यों मैक हार मानने को तयार ही नहीं था और आखिरकार थोड़ा और इंतजार करने के बाद यह क्या है अगर तुम इसके साथ इतना अच्छा बर्ता किया है मुझे यकीन है कि अगर तुम इसे नीचे रखोगे तो यह भागीगा नीचे रखो ब्राइन को नीचे रखते हैं ब्राइन तुमने ब्राइन के साथ क्या किया वो तो हमारा दोस्त है ना लेकिन मैंने उसे दोखे से पकड़ा था तो और जब तक हमने ब्राइन को पकड़ कर वापस आजाद किया, यहां का तापान काफी गिर चुका था, जिससे हम सब को इतनी ताकत मिल चुकी थी कि हम एक एडवेंचर पर जा सके मेरे पीछे वा आइलेंड देख रहे हो, हम वहाँ पर जाने वाले हैं मैक, चलो चले, मैं जानता हूँ आप क्या सोच रहे होंगे, इतने अच्छे आइलेंड को छोड़ कर, हम समंदर के बीच एक चक्टान पर क्यों जा रहे हैं, और सच कहूं तो मुझे इसका जवाब नही है, मुझे लगता है हम यह से बोर होनी की वज़े से कर रहे हैं, हम पानी और प्रूर्चा क्यों बढ़ बैक कर रहे हैं, बाक तुंचा कर रहे हैं, यह लेक्स देख रहे हैं, सरा इन मचलियां को दो देखो, वो लहरे कापी बड़ी लग रही है, और वो हमारी तरफ ही आ अब नीचे कैसे उतरेंगे और बापस आईलेंड पर कैसे जाएंगे जल्दी नीचे उतरना है तो कूच जाओ मैं नहीं कूचने वाला सूरज जलने के कुछ गंटों पहले ये बारिश की बुदने थी हमने नोटिस किया कि एक आंधी हमारी और बढ़ रही थी हम आईलेंड पर कोच गए पर कास्ने कहा कि आज बारिश नहीं होगी लेकिन सामने विशाल बादर है तो हमें तग्यार होना होगा चलो बारिश के खत्म होने का इंतजार किया और सबसे बुरी बात यह है कि यहां कुछ भी हो सकता है यहां इतना अंधेरा है कि हम यह भी ने देख सकते कि बारिश कितनी करीब है लेकिन हमारा नसीब बहुत अच्छा निकला तूफान हमारे आईलेंड के बगल से निकल गया लेकिन मैं इतना कहूंगा कि आगे इस वीडियो में हमारा नसीब इतना अच्छा नहीं होगा अब परे बारिश हो रही है मैं बस घर जाना चाहता हूँ फिर से कोशिश करता हूँ ऐसा लग रहा यह मंडे का असर है आईलेंड पर चार दिन बिताने के बाद हमारा सुभा का रूटीन कुछ ऐसा हो चुका था पहले हम उटकर शिकायत करते हैं कि हमारी नीन कितनी बुरी थी और फिर हम बाथरूम जाते हैं कभी-कभी साथ में तुम लोगों के साथ सुसु करने में टेल लग रहा है और फिर एक बार और इंस्टेंट फूड खाएंगे हम सब इंस्टेंट फूड खाकर तंग आ चुके हैं तो माननो कि हमारे पास एक उपाई है ठीक है मेरा साथ सिर्फ यहीं तक था मज़े करना यह सब बस मज़्यों करें आग को मचली ढूढने के लिए बहुत-बहुत दूर जाना होगा मचलिया इस हलके नीले पानी में नहीं रहेंगी वो वहाँ उस गहरे नीले पानी में होगी तो या तो यह बहुत अच्छा इडिया है या फिर बहुत बुरा जाग बहुत बुरा, प्लान थोड़ा खतरनाग था, लेकिन काफी सिंपर भी, मैक एक इंसानी मोटेबोर्ट के रूप में कान करेगा, और शॉन और मोलन को समुद्र के गहराई तक खीच कर लेकर जाएगा, और क्यूंकि शॉन सवाइदल में हम सब का डाड है, हम उन कानी के लिए वापस आइलिंग कर लिया आएगा, रस्टी को पकड़ा है ना, और में लगभर 500 फीट की रस्टी भी लाया हूँ, जिससे वो बंधे हैं, तो अगर उन्हें मदद चाहिए होगी, तो हम उन्हें खीच लेंगे, है ना चैनलर, हाँ, क्या रस्टी और बच्ई करना होगा, वो बारिश है, मुझे लग रहा है कि यह रस्टी कहीं से तूट चुकी है, जान्दो, हम क्या कर सकते हैं, मचली पकड़ा है, कैसे शुरू करें, वो अपी पानी में है, रस्टी खुल गई है, तो मैं मचली दिखाई दे रही है, मुझे खुछ नहीं दिख रह मचली पिल गई, पकड़े रखो, पकड़े रखो, पकड़े रखो, पकड़े रखो, और दो घंटी की महनत के बाद, जिसमें 200 मचलीों जितनी कैलरीज खर्च हुई होगी, उन्होंने पकड़ी सिल्फ एक ही मचली, इसे खा सकता ना, बिलकुन, यह किसी सूपर मार्केट स कहां से आदी है, कहां से, समुधर से, और हाला कि यह समुधर से मिली हुई मचली काफी अच्छी थी, वागा था कि हम कुछ ढंका खाए, स्मोर्स, पहले, अपनी छडी से बैक्टीरिया को जला कर बारो, मझे यह पता ही नहीं है, लगता है तुमने पहले भी स्मोर्स खाए लोगों को यह इतने पसंदा रहे हैं कि स्टॉक्स खत्म होने लगे हैं, घबरामध हम अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं स्टॉक्स वापस घनने की, आपको पता चलेगा कि स्मोर्स को फीसिबल्स बार्ज के साथ खाने में कितना मज़ा आता है, हमारी किसमत तो देखो, ज मैं अभी अभी उठाओ, पता नहीं कौन सा दिन है, आज दिन है, पांच बात, ये मैं कहने बाला था, हमने साइलेंट को इसलिए चुना, क्योंकि यहां पर बहुत सारे बुलाने घर या खंडर हैं, आप इन्हें जो चाहिए बुला सकते हैं, और हाला कि वो इस पहाड के मैं कहता हूँ कि आज हमें वही एक्स्पोर करने चाहिए, मैं तयार हूँ, बर मैंने, और जब सब घंडरों को देखने के लिए तयार हैं, मैं चाहता था कि ट्रेकिंग शुरू करने से पहले, हमारा पेट खाली ना हो, और जब हम अपना इंस्टेंट पूर खा रहे थे, नोलन को बीच पर कुछ बहुत ही लजीज दिखाई दिया, वो देखो वहां पर, वो एक बक्री है, हैसा नहीं हो सकता, मैंक तुम उस्से नहीं खा सकते, तुम उचे नहीं रोक सकते, नहींतों, बाच जाओ मक्री, नकलो एहां से, येज, तुमने ऐसा क्यों किया, उह हमा मेरा खाना था एक बाद फिर जिमी ने मेरे खाने को डरा दिया और मैक से एक और जानवर को बचाने के बाद वक्त आ गया था खंडरों को देखने का ठीक है चलो चले पानी लगभा ख़तम हो चुका है मुझे एडवेंचर पर जाने के लिए पानी चाहिए मापसाने तक मैं जलते रहो मैं बस आ ही रहा हूँ ये लोग ये नहीं जानते कि मैंने पहार की चोटी पर इनके लिए एक सप्राइज रखा है आपको जल्दी पता चल जाएगा उम्हारा इस परा कैमेरे से केले में बात करना थोड़ा अजीब लग रहा है हाँ ठीक उसी तरह जैसे तुमन को पैसे मेच सकते हैं हम उपर जा रहे है तुम अपना बताते है रोजे रुको मेरे लिए हम वहां उपर तक चा रहे है आपको बता दू कि प्री वेबसाइट और एब भी है जो सिंपल और सिक्यूर है तो मेरी दादी भी इस्तमाल कर पाएगी तुम्हारी दादी भी जाता हूँ मेरे पैसे पहुच गए भले ही मैं यूएस में रहता हूँ देखो हम अपने बीच से कितनी दूर आ गये हैं वो देखो क्या हूँ एक रिंबो है महां रिंबो है वहां नजारा है मुझे तुम लगों को निराश नहीं करना लेकिन वो बारिश के बादल है वो सुल लिया हूँ तुम ठीक हो मैं जिन्दा हूँ आपको बो दिख रहा है बॉइस कमान यहां पर आजाओ यहां पर इंदर में स्वागत है यह तो वाकली कूल है यहां पर एक यहां पूछ लिया मैं कुछ लोगों को वेस्टन यूनियन के जरिए 10,000 डॉलर दिये ताकि व तुम्हारे बाग में क्रोबार है क्या लगता इसमें क्या होगा इंदर तुम जानते थे हमारा पानी खत्म हो जाएगा तुम इसमें एक्स्ट्रा पानी लाए और से खोलते खोलते वेस्टन यूनियन आपको डाउनोडिया उस्पर साइन अप कर अच्छा नहीं हो सकता मैं जाता हूँ मैं इसमें एक्स्ट्रा ठाना और पानी भर सकता था लेकिद मैं उससे भी वहतर चीज लाया मैं यह से देख कर तुम्हें कुछ याद आ रहा है इसमें तुमने आत लाग डॉलर्स हा रहे थे इस तस्वीर में तुमने साथ लाग डॉलर्स हा रहे थे ब्रो क्यों ये सब देखना एक सेकंड चिंता मत करें अब मैंने ये मैप के पैसे हारने पर उसका मज़ा कुड़ाने के लिए नहीं किया है सच में क्योंकि मुझे तो लगता है कि तुम वही कर रहे हो मैंने ऐसा इसीले किया ताकि मैं तुम्हें जीतने का एक और मौका दे सको ये जूट है पर चड़ कर पाँचा या फिर किसे नहीं से वहाँ पर लगाया है क्या तो सुपर कैसे चड़ पाएगा जमें उसके पर स्टांगी नहीं यह पाई चलो अब दूसरी तरफ जा कर देखते हैं वहाँ पर कुछ और कुछ और खंड है ये कितना अदखुत है जरा देखो ये कैसे इन पथरों के चारो हो लिपता है क्या गैंग को यहाँ पर मजा आ रहा है क्योंकि मुझे तीसरा मौका मिला हाँ बहुत ज्यादा खेक खेर इसे छोड़ो क्या तुम दुनों को मजा आया नहीं उस बाक्स पे पीज़ा नहीं था तो नहीं इस समय तक आइलेंग पर प हमेशा याद रहने बाला है मुझे भी मुझे लगता है इस नजारे ने यातरा को सफल करते हैं अब यह बारिश से भी बचा रहेगा नार्यल पानी खाना तयार है और पानी भी स्यादा है अब यह अंधेरा हो गया है मेरा इतलब आप इसे जंगल में देफ नहीं पाएंग आगे जाकर हमारा रास्ता खत्म हो गया जो कि जंगल के बीच होनी की वज़ह से थोड़ा ज्यादा भयान अग्या रास्ता कौन सा है इस तरफ जाना है या उस तरफ रुको मुझे तीन अलग अलग रास्ते दिख रहे हैं यह देखो यह एक यहां है और एक यह रास्ता यह या फिर मैं मुझे नहीं लगता की मेरे पीछे आओ दोस्तों एक रांडव रास्ता चुनूंगा मेरे पीछे आओ यह रास्ता है नहीं रास्ता है और हमारा नसीब बहुत अच्छा था क्योंकि जंगल में खो जाने के ऊपर पारिश भी शिरू हो गई तो मैं यकीन है यह यह प्यू भी यह तो मैं गुंन बहुत रहा था कि इस प्राश नहीं हो सकता कि इससे बुड़ा किछ नहीं हो सकता बारश की बीच जंगल में खोणी के अलाबा एक दीसरी मुसीबत भी थी जिससे रास्ते हमें वे बच्छना था तुम्हारे उपर दुनिया का सुसक से घतरनाथ बेड है बारिश की बूंदे इस पर से जहर लाकर तुम्हारी स्किन जलाईगी जट आपल सैप से जड़ा बच कर क्योंकि अभी बारिश हुई थी अब ही क्या करना चाहिए जहर को अपने उपर किरने मत दो मैं 10,000 परसनल शौर हूँ कि यही वा अपल ट्री है मतलब हम करीब हैं हमने सही रास्ता चुना हो या ना हो हम ये तो जानते थे कि हम कैम के बहुत करीब हैं यह रहते हैं यहां पर है शुक्र है हम पाँच गे है कैम्प बहाँ पर है और हमारे पास शौन को डराने का एक मौका है क्या हम उसका फाइदा उठाएंगे हां बिदकोल ठीक है अरब पॉपर तुमने मुझे डरा दिया हम पाँच गया हम लोटा है मैंने तुम्हारे लिए खाना और नाधियल पाने रहा थांकिस समंदर वाँ स्वात कोकरण जैसा उस ब्रक के बाद हमने खाया नहाया और खुद को सुखाते सुखाते हमने थोड़ा वक निकाल कर तारों को नहारा क्योंकि समंदर के बीचो बीच होने पर लगता है मानों आप किसी दूसरे ही ग्रहे पर हो लेकिन रात में कुछ ऐसा होने वाला था जिसका हम सब को चैलेंज के शुरुआत से ही डर था तो मैं पैसस हुआ ना इस बाद नियुक्स इस च्छत को बैदर बनाने की हमारी लाग कोशिशों के बाद जूद बारिश का पानी इसके उपर जमा हो रहा हुआ इसके उपर इतना सारा पानी है तुम्हें क्या लगता है ये नीचे गिर सकता है और हाला कि हम सब को नेंद की सक्ष जरूरत थी हमें उटकर इस मुसीबत का सामना करना पड़ा मैं इस बारिश की बज़ह से राद भर बहुत परेशाइट हुआ और दो घंटों की लगातार बारिश के बार एक तूटा हुआ क्यांग और कीले बिस्तरों की बचा से मुझे नहीं लगता कि हमें से कोई भी आज राद सो पार रात में इस तरह आप पर बारिश होना एक जालेंजिस का सबसे घटिया हिस्सा होता है मैं बहुत ठग्या हूँ उमीद है बुरा बद जल्दी खत्म हो जाएगा मैं जूट नहीं कहूँगा पिछली रात की बारिश बहुत भयानक थी मुझे नहीं लगता मुझे कभी इतनी ज़्यादा ठंड लगी तुम आज क्या करना चाहते है और नोला मैं जूट नहीं कहूँगा ये जगा बहुत बेकार है मैं बीमार हूँ और ठक भी चुका हूँ मुझे घर जाना है अब ये आइलेंड लगता है हमारी परिक्षा ले रहा है हमें लग रहा था जैसे ये कोई बुरा सपना है और 6 दिनों की कड़ी महनक के बाद हमारी mental health को भी पुरी तरह असर करने लगा आप सिर्फ canned food खाकर धूप में इस तरह ज्यादा वक्त के लिए नहीं खुम सकते आपको बिलकुल भी अच्छा फील नहीं होता मुझे अजीब लग रहा है मेरा सर दुख रहा है और मैं थक गया हूँ ये साथ है कि अगर हमें ये चैलेंज पूरा करना है तो हमें कुछ कथोर कदम उठाने पड़ेंगे मैं एक पीच कॉबलर रहा हूँ तुम्हें एक पीच कॉबलर चाहिए और मुझे मिल गया तो सबका मूड थीक करने के लिए हमने कैंड कॉबलर की ब्रेटफस्ट के साथ शुरुबात की बड़ी है नॉट बैट ये अच्छा है और ये अन्यूजुवल ब्रेटफस्ट खाने के बार हम वापस पहले की तरह हम नॉर्मल हो रहे थे दोलो तुम्हें ठीक बीच में उसे फेका और ये साफ हो गया था कि हम सिक्स्ट डेग के ऐसे सवाइब करने वाले हैं एक दूसरे के साथ मज़े करते हैं और मुझे एहसास होने लगा भले ही हम सभी ने बहुत कश्ट सरे हैं हमने दुन्या की सबसे भारी सीट क्यों चुनी ये पूरी यात्रा काफी मौज मस्ती पूरेट बेंचर से भरी रही हमने कर दिखाया ऐसे पर ढूनना बहुत मुश्किल हो गया और जब मैं इस चुनौती को पीछे मौण कर देखता हूँ तो हम शाद बुरे समय को उत्मा याद नहीं रखेंगे जितना हम अच्छे समय को याद करेंगे ये काफी कूल है और हमारी चुनौती का छटा दिन आखिर कार खत्म होने ही बादा था हम अपनी आखरी रात को एक बड़ी आख के साथ सेलिब्रेट कर रहे है लेकिन यह हम सब को जला रही है ये कुछ यादा ही बड़ी है कल जब हम सब जागेंगे तो चैलेंज खत्म हो चुका होगा और जैसे ही साथ में दिन सूर जुगा कि आपको क्लीन करते वक्त थमारी दिमाग में बस एक ही चीज थी कि यहां के निकल कर वापस कभी भी नहीं आना है और जाने से पहले मैं थोड़ा वक्त निकाल कर आप लोगों को ये वीडियो देखने के लिए शुक्रिया कहना चाहता हूँ इस तरह के वीडियो सिर्फ आपके कारण मुम्कित हो बाते हैं और मुझे आशा है कि आपको भी मज़ा आया होगा देखने के लिए